नमस्कार दोस्तों, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो से हम Oscillator स्टार्ट करेंगे विद हेल्प ऑफ बीजेटी। तो Oscillator जो हैं वो क्या होते हैं? Oscillator उसे कहते हैं जो एक सस्टेन्ड ऑसिलेशन प्रोड्यूस कर सकता है, यानी जिसके आउटपुट पे एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी लगातार ऑसिलेट होती रहे उसे हम Oscillator कहते हैं। Oscillator का काम होता है कि जो उस, जो हम डीसी बायसिंग ट्रांजिस्टर्स को देते हैं उस डीसी एनर्जी को यूज़ करके वो एसी में कन्वर्ट कर देता है और वो एसी सिग्नल एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे ऑसिलेट होता रहता है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, ऑसिलेटर्स में हमारे फीडबैक एम्पलीफायर भी यूज़ होते हैं और जो फीडबैक एम्पलीफायर यूज़ होंगे उन्हें हम पॉजिटिव फीडबैक ही प्रोवाइड करते हैं। पॉजिटिव फीडबैक एम्पलीफायर्स का गेन बहुत ज़्यादा होता है और नेगेटिव फीडबैक एम्पलीफायर्स का गेन बहुत कम होता है। बात करते हैं इसकी वर्किंग की। तो वर्किंग को एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ मैंने ब्लॉक डायग्राम बना रखा है। ये आपका कोई इनपुट सिग्नल है जिसको आप अप्लाई करते हो। यहाँ पे एक समिंग पॉइंट है, इससे बाहर निकलने वाला सिग्नल let us से वी ए है। ये सिग्नल आपका एक एम्पलीफायर में जाता है। एम्पलीफायर डेफिनेटली बीजेटी से बना होगा। फिर इसके बाहर हमें एक आउटपुट मिलती है we not. इस आउटपुट को हम फीडबैक नेटवर्क के इनपुट में डाल देते हैं। बीटा फीडबैक नेटवर्क का ट्रांसफ़र फंक्शन या गेन फैक्टर है और फीडबैक नेटवर्क की जो आउटपुट है उसे हम वी एफ कहते हैं, फीडबैक वोल्टेज। ये वी एफ वापस इस समिंग पॉइंट में जाती है, यानी इनपुट सिग्नल और वी एफ यहाँ पे ऐड हो जाते हैं, फिर फाइनली वो वी ए बनाते हैं। तो इस ब्लॉक डायग्राम की हेल्प से हम ऑसिलेटर्स की वर्किंग को एक्सप्लेन करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं एम्पलीफायर की। एम्पलीफायर अगर बीजेटी से बनना है तो सबसे जो बेस्ट कॉन्फ़िगरेशन है वो कॉमन अमीटर कॉन्फ़िगरेशन हम यूज़ करते हैं। कॉमन अमीटर कॉन्फ़िगरेशन यूज़ करेंगे तो आपको डेफिनेटली जो फेज शिफ्ट होगा आउटपुट सिग्नल में वो 180 डिग्री का होगा। इसका मतलब ये है कि अगर आप इनपुट में इस टाइप की साइनोसोडल वेवफॉर्म सप्लाई करते हो तो फिर आपका एम्पलीफायर का आउटपुट इस इनपुट सिग्नल का एम्पलीफाइड वर्जन मिलेगा, लेकिन आउट ऑफ फेज मिलेगा, यानी 180 डिग्री का फेज डिफरेंस होगा इनपुट और आउटपुट सिग्नल में। ये आपका एम्पलीफायर सेक्शन है। <clears throat> इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आपका फाइनाइट वोल्टेज गेन। कोई भी एम्पलीफायर है उसका वोल्टेज गेन एक फाइनाइट वैल्यू ही होता है, let us से वो गेन आपका ए है। इसके बाद फिर हम फीडबैक नेटवर्क के सेक्शन को एक्सप्लेन करते हैं। फीडबैक नेटवर्क में हमारे फ्रीक्वेंसी सिलेक्टिव सर्किट्स होते हैं, यानी जो फ्रीक्वेंसी सेलेक्टिव सर्किट्स है वो आपका आर, एल और सी इन सबसे बन के बनता है। तो इस फीडबैक नेटवर्क का काम है कि जो भी इसका इनपुट सिग्नल आएगा उस इनपुट सिग्नल में से कोई एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को ये अपने अंदर से पास करेगा और वहाँ पे भेज देगा। ठीक है, नेक्स्ट जो पॉइंट है, it allows fix frequency to pass through, ये ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन किया है। फिर फीडबैक नेटवर्क का जो ट्रांसफ़र फंक्शन है या जो गेन फैक्टर है वो बीटा है। बीटा क्या होगा दोस्तों, जो ट्रांसफ़र फंक्शन है या गेन फैक्टर होता है output signal divided by input signal. तो जो बीटा है इसमें आउटपुट क्या है, वी एफ, और इनपुट इसके लिए है वी नॉट. तो बीटा आपका होगा V F divided by V naught. फिर इसके बाद बात करते हैं फेज शिफ्ट की। जो फ्रीक्वेंसी सेलेक्टिव सर्किट है जिसे फीडबैक नेटवर्क कहते हैं, ये फीडबैक नेटवर्क भी इसके अंदर आने वाले सिग्नल में कुछ ना कुछ फेज शिफ्ट को इंट्रोड्यूस करता है। अगर आपको Oscillator बनाना है तो इस एम्पलीफायर में 180 डिग्री का फेज शिफ्ट इंट्रोड्यूस हुआ है, तो फिर फीडबैक नेटवर्क में भी 180 डिग्री का फेज शिफ्ट 100% इंट्रोड्यूस होना चाहिए। यानी कोई भी सिग्नल का जो ये कंप्लीट लूप है उसमें 0 डिग्री या 360 का फेज डिफरेंस होना चाहिए, यानी यहाँ पे जो सिग्नल है वो बिल्कुल सेम फेज में हर बार अवेलेबल होने चाहिए। तो अगर यहाँ सिग्नल्स का 180 डिग्री यहाँ मिला है तो इस 180 डिग्री फेज शिफ्ट का सिग्नल फीडबैक नेटवर्क के इनपुट में गया, इसमें अगेन 180 डिग्री का फेज शिफ्ट होगा, तो वो सिग्नल यहाँ जो उसका फेज था अब यहाँ उस सिग्नल का फेज बिल्कुल सेम होगा। यानी टोटल लूप में जो फेज शिफ्ट है वो या 0 डिग्री होगा या आपका 360 होगा। अब दोस्तों इसको एक मैथमेटिकल एग्जांपल्स की हेल्प से एक्सप्लेन करते हैं, जिसमें हम गेन के एक्सप्रेशंस को भी एक्सप्लेन करेंगे। पहला केस है कि आपने कुछ इनपुट वोल्टेज यहाँ अप्लाई किया है। अगर इनपुट वोल्टेज आपने अप्लाई किया है तो पहले से फीडबैक नेटवर्क हमारा रीसेटेड है, इसमें कोई आउटपुट नहीं था, तो जो वी ए होगा वही आपका वी इन होगा। तो एम्पलीफायर जो है, एम्पलीफायर की इनपुट वी ए है तो आउटपुट क्या होगी, गेन मल्टीप्लाई विद वी ए। तो we note होगा दोस्तों ए टाइम्स वी ए। इसके बाद आउटपुट सिग्नल यहाँ मिला, जो आपका वी एफ है वो क्या होगा, this beta factor multiply with input signal that is V naught. तो वी एफ होगा आपका बीटा टाइम्स वी नॉट. अब जो वी ए है वो क्या होगा, अब यहाँ से भी सिग्नल आ चुका है और यहाँ से भी सिग्नल आया है। एडर क्या करेगा, दोनों सिग्नल्स को ऐड करेगा और जो एडेड सिग्नल होगा उसे वी ए कहेंगे। तो ये सिग्नल बनेगा हमारा V input plus V F, और वी एफ क्या है, that is beta times V naught. अब वी नॉट क्या होगा, V, V A multiply with A that is gain of this amplifier, वो आपका वी नॉट होगा। तो ये बन जाएगा आपका ए टाइम्स वी ए, और वी ए है आपका Input voltage plus beta times V naught. इसके बाद आपको यहाँ से गेन फाइंड आउट करना है, तो ये कैसे निकलेगा, V naught that is A V in plus A times beta into V naught. इस फैक्टर को दोस्तों आप लेफ्ट साइड ले जाइए तो ये बनेगा V naught common one minus A times beta that is equal to A into V in. V naught और वी इन का रेशियो निकाल लीजिए, V naught divided by V in that is equal to A divided by one minus A beta. ये जो एक्सप्रेशन है दोस्तों ये Oscillator का गेन का एक्सप्रेशन है। With help of positive feedback आपका जो गेन है Oscillator का वो ये आ चुका है। अब दूसरा केस अगर हम डिस्कस करें, मान लीजिए एक बार हमने V naught V in apply किया था, उसके बाद हमने इसको अप्लाई नहीं किया, तो अगर हम वी इन को just for a moment apply करके इसको बंद कर देते हैं तो फिर आपका वी ए और वी एफ आपका बिल्कुल सेम हो जाता है। क्यों? क्योंकि वी ए इन दोनों सिग्नल्स का एडिशन है। वी इन अगर ज़ीरो होगा तो वी ए आपका सिर्फ वी एफ रह जाएगा, और जो we note है वो क्या होगा, we note अब आपका होगा V A multiply with A, V A V F बन चुका है, that is A times V F. V F क्या था आपका, that is V F है आपका beta times V naught, this is beta times V naught. अगर ये दोनों वैल्यू इक्वल हों, ये किस कंडीशन में इक्वल हो सकती हैं, ये तभी इक्वल हो सकती हैं जब ए इंटू बीटा आपका वन के बराबर हो, तभी आपका ये Oscillator बन सकता है। आगे चल के अलग अलग एग्जांपल्स मैंने यहाँ एक्सप्लेन किए हैं, आपको पता लगेगा कि अल्फ़ा और बीटा का प्रोडक्ट अगर वन हो तभी आपका पूरा सर्किट एक परफेक्ट ऑसिलेटर्स की तरह काम करता है। यहाँ देखिए दोस्तों, पहला एग्जाम्पल मैंने लिया है वी इन, मान लीजिए कोई एक नॉइज़ है और नॉइज़ की कोई भी फ्रीक्वेंसी हो सकती है और उसका मैग्नीट्यूड है पॉइंट फाइव वोल्ट, ठीक है, पॉइंट फाइव वोल्ट, ठीक है। अब ये जो we note है, पहले तो फीडबैक आपका रिसेटेड है, ये आपका वी ए ही बनेगा, गेन के साथ मल्टीप्लाई कर दूंगा, गेन मेरा फाइव है, एम्पलीफायर 180 डिग्री का फेज शिफ्ट देता है, तो आपको we note क्या मिलेगा, we note आपको डेफिनेटली क्या होगा, पॉइंट फाइव वोल्ट से फाइव को मल्टीप्लाई कर दीजिए और 180 डिग्री का फेज शिफ्ट करा दीजिए, आपको कुछ इस टाइप के सिग्नल बाहर मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे point five into five that is two point five, तो ये सिग्नल आपका माइनस टू पॉइंट फाइव वोल्ट का होगा और यहाँ पीक वैल्यू आपकी टू पॉइंट फाइव वोल्ट की होगी। इसके बाद ये we note आपका फीडबैक में जाएगा, यानी ये सिग्नल आपका इस फीडबैक में चला गया। फीडबैक का जो ट्रांसफ़र फंक्शन या गेन फैक्टर है वो पॉइंट वन है और फीडबैक का जो आपका थीटा है फेज शिफ्ट वो भी आपका 180 होना चाहिए, क्योंकि दोनों का मिला के 360 या 0 डिग्री रहना चाहिए। तो 180 डिग्री इसका भी फेज शिफ्ट 100% इंट्रोड्यूस होना चाहिए।
पॉइंट वन के साथ इसकी पीक वैल्यू को मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो देखो सिग्नल आपका फिर से उसी फेज में आ जाएगा, क्योंकि 180 डिग्री का अगेन आपका फेज शिफ्ट इंट्रोड्यूस हुआ है। और यहाँ पे जो है वो आपका बनेगा that is point two five volt और ये नेगेटिव वैल्यू होगी minus zero point two five volt. ये सिग्नल आपका दोस्तों वी एफ आ चुका है। अब एक बार आपने इनपुट अप्लाई किया, अब आप इनपुट हटा चुके हो तो वी ए वी एफ ही बन चुका है, ये आपका वी ए ही होगा। इसके बाद फर्दर आप आउटपुट निकालोगे तो इस सिग्नल में जो गेन है फाइव उसके साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए। फाइव आपने मल्टीप्लाई किया है तो कितना बन जाएगा ये, ये आपका बन जाएगा और 180 डिग्री का फेज शिफ्ट भी होगा। तो यहाँ देखिए दोस्तों, ये मैंने 180 डिग्री का फेज शिफ्ट करा दिया है, राइट। और 5 के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो ये बन जाएगा आपका 1.25 वोल्ट और यहाँ हो जाएगा minus one point two five volt. आप देखोगे जैसे जैसे साइकिल, जैसे जैसे लगातार लूप्स में सिग्नल्स का प्रोसेसिंग होगा, पहले V naught two point five volt max value था, एक बार साइकिल कंप्लीट हुआ तो नेक्स्ट टाइम जो मेरा वी नोट आया वो आया 1.25। इस तरीके से दोस्तों बार बार इटरेशन करोगे तो वी नोट की वैल्यू लगातार कम होती आ जाएगी और जो आपका आउटपुट ऑसिलेशन होगा वो कुछ ऐसा दिखेगा। पहले तो आपके मैक्सिमम ऑसिलेशंस हैं, फिर धीरे धीरे ऑसिलेशंस का मैग्नीट्यूड कम हो जाता है और कुछ टाइम के बाद आपकी ऑसिलेशंस बिल्कुल डैम्प्ड हो जाएंगी, यानी ख़त्म हो जाएंगी। तो ये इसको कहते हैं आपका अंडर डैम्पिंग ऑसिलेशंस, ठीक है। ये कैसे हुआ, ए को बी के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, ए इंटू बीटा कितना है यहाँ पे, alpha times beta, that is five into point one, that is point five and which is equal less than one. तो अल्फा बीटा अगर वन से कम होगा तो आपको अंडर डैम्प्ड ऑसिलेशंस मिलेंगी, यानी ये हमारे लिए ठीक नहीं है। अंडर डैम्प्ड ऑसिलेशंस का मतलब है कुछ टाइम के बाद आपकी ऑसिलेशंस ख़त्म हो जाएंगी। तो अगर अल्फा और बीटा का प्रोडक्ट वन से कम होगा तो ये ऑसिलेटर्स की तरह काम नहीं करेगा। सेकेंड एग्जांपल लेते हैं दोस्तों, जब आपने अल्फा और बीटा का प्रोडक्ट वन रखा है, क्योंकि अल्फा आपका फाइव है, ये पॉइंट टू है, तो यहाँ alpha into beta almost one, almost क्या ये वन के ही बराबर हो गया। इस केस में देखिए इनपुट आपका पॉइंट फाइव वोल्ट है, इनपुट सिग्नल आपका एम्पलीफायर के गेन से मल्टीप्लाई होके वी नोट देगा और ये आपका आउट ऑफ फेज होगा। तो पॉइंट फाइव इंटू फाइव, तो जो आपका वी नोट है दोस्तों वो आपका कुछ ऐसा बन जाएगा और इसकी वैल्यू होगी 2.5 वोल्ट और नेगेटिव होगा माइनस टू पॉइंट फाइव वोल्ट।
ये आपका वी नॉट है। अब आपको वी एफ चाहिए, ठीक है। वी एफ क्या होगा, बीटा से इस वी नॉट को मल्टीप्लाई कर देंगे, वी एफ आ जाएगा। बीटा आपका पॉइंट टू है, इसको पॉइंट टू के साथ आप मल्टीप्लाई कर दीजिए और वन एटी डिग्री का फेज शिफ्ट भी रहेगा अगर Oscillator बनाना चाहते हो तो। इसका मतलब ये फिर से उसी फेज में आ जाएगा जैसे इनपुट सिग्नल था। और 2.5 को पॉइंट टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, अब आपका रह जाएगा पॉइंट फाइव और पॉइंट फाइव, ये माइनस पॉइंट फाइव और ये टी। अब अगर इनपुट आप एक बार इनिशिएट करा के इनपुट हटा देते हो तो अब वी ए और वी एफ बिल्कुल सेम रहेंगे, यानी जो आपका वी नोट होगा वो अगेन इस वी एफ और वी ए बराबर हो जाएगा। इसके साथ फिर से मैं पॉइंट, इसके साथ फाइव को मल्टीप्लाई कर दूंगा तो दूसरे स्टेप में जो मेरा वी आउटपुट है वो कुछ ऐसा मिलेगा, point five into five that is two point five और यहाँ भी माइनस टू पॉइंट फाइव। तो अगर आप अल्फ़ा और बीटा का प्रोडक्ट वन रखते हो तो हर साइकिल के बाद आउटपुट आपका कांस्टेंट रहता है। फर्स्ट स्टेप में टू पॉइंट फाइव था, सेकंड स्टेप में भी टू पॉइंट फाइव है और थर्ड स्टेप में भी जो आपका वी नोट है वो आपका माइनस टू पॉइंट फाइव वोल्ट से लेके प्लस टू पॉइंट फाइव वोल्ट तक ऑसिलेट करेगा। अल्फ़ा और बीटा ए इंटू बीटा को वन रखोगे तो आपको इस टाइप की ऑसिलेशंस देखने को मिलेंगी, यानी ऑसिलेशंस आपकी बिल्कुल सस्टेन्ड हैं, दो फिक्स्ड मैग्नीट्यूड हैं जिनके बीच में लगातार ऑसिलेट्स होती रहेंगी। ऐसी ऑसिलेशंस को दोस्तों कहते हैं सस्टेन्ड ऑसिलेशन। और अगर अल्फ़ा बीटा वन होगा और पूरे लूप में जो फेज इंट्रोडक्शन है वो जीरो या थ्री सिक्सटी होगा तो फिर हम कह सकते हैं कि हमारा परफेक्ट Oscillator बन चुका है। तो यहाँ इनको कहेंगे हम सस्टेन्ड ऑसिलेशंस, राइट। अब तीसरा केस है दोस्तों जो मैंने लिया है, अल्फ़ा फाइव है, बीटा पॉइंट थ्री है, अल्फ़ा इंटू बीटा इसका जो प्रोडक्ट है that is one point five which is greater than one. इस केस में आप मुझे बताइए कि जो वी नोट है फर्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप और थर्ड स्टेप में वो क्या वैल्यू होंगी। इनपुट को सिर्फ पहले स्टेप के लिए जूम करिए, बाद में इनपुट वी इनपुट को जीरो बना दीजिए, अपने आप प्रोसेसिंग होती रहेगी। और आप देखोगे लास्ट में, कमेंट में भी आप अलग-अलग स्टेप्स के वी नोट बता सकते हो, आप लास्ट में देखोगे कि अगर अल्फ़ा बीटा वन से बड़ा रखते हैं तो आपकी जो ऑसिलेशंस हैं वो बाय द टाइम इंक्रीज होती जाएंगी, मैग्नीट्यूड्स आपका बहुत बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, तो ये भी हमारे लिए सूटेबल नहीं है। तो इस वीडियो में जो कंक्लूडिंग रिमार्क्स है वो ये है कि अगर आपको Oscillator बनाना है तो आपका जो अल्फ़ा और बीटा है उसका प्रोडक्ट वन होना चाहिए और जो कंप्लीट, कंप्लीट जो लूप का फेज इंट्रोडक्शन है वो या तो ज़ीरो डिग्री हो या फिर वो थ्री सिक्सटी डिग्री हो। ये जो दो कंडीशंस हैं दोस्तों, इन कंडीशंस को हम कहते हैं बार्कहॉसेन क्राइटेरिया। ओके, सो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में इससे आगे का जो पार्ट है उसको एक्सटेंड करते हैं। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.